जय महाकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel extra knowledge in Hindi में। मैं आज आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आऊँ। जी हाँ, आज का जो मेरा वीडियो है इंडियन आर्मी इंडियन आर्मी में आप लोग की जो रिक्रूटमेंट थी ASC centre south to ATC, जिसमें कि आप लोग की 400 टोटल वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई थी। जी हाँ, पहले 100 थी, फिर आप लोग की 400 वैकेंसी यहाँ पे कर दी गई थी, जिसके लिए कि ऑफलाइन अप्लाई किए गए थे सत्रह नौ दो हज़ार इक्कीस तक। तो मैं आप लोग को बता दूं, ASC centre south to ATC में यदि आप लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया था तो आप लोग के एडमिट कार्ड आ रहे हैं यहाँ पे रिटन एग्ज़ाम के लिए। तो रिटन एग्ज़ाम के एडमिट कार्ड आ रहे हैं, तो इसमें सिलेबस को लेकर के प्रॉब्लम चल रही थी। तो आज मैं आप लोग के लिए वीडियो लेके आया हूँ। जी हाँ, ASC centre south to ATC का सिलेबस क्या रहने वाला है। आप लोगों ने किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया हो, civilian motor driver, cook, cleaner, labour, MTS, सभी का सिलेबस मैं आप लोग को पूरी जानकारी अपने इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो आप लोग लास्ट तक देखेंगे। तो ये आप लोग का नोटिफिकेशन है, आप लोग को पता होना चाहिए। ASC centre south to ATC का आप लोग का नोटिफिकेशन है, ठीक है। बेंगलोर का आप लोग का यहाँ पे एड्रेस दिया गया था। ऑल ओवर इंडिया यहाँ पे आप लोग के जो है एडमिट कार्ड आ रहे हैं। तो इसमें आप लोग की टोटल वैकेंसी आप लोग देख सकते हैं। वैकेंसी आप लोग की 400 थी। इसमें आप लोग की ड्राइवर की वैकेंसी थी, सिविलियन मोटर ड्राइवर यदि आप लोगों ने इसके लिए अप्लाई किया, या फिर क्लीनर के लिए आप लोगों ने अप्लाई किया, दोनों की काफ़ी अच्छी वैकेंसी यहाँ पे निकल के आ रही है। कुक की भी अच्छी खासी वैकेंसी है, कुक के लिए आप लोगों ने अप्लाई किया, या फिर सिविलियन कैटरिंग इंस्ट्रक्टर के लिए आप लोगों ने अप्लाई किया है, या फिर आप लोगों ने अप्लाई किया है लेबर के लिए, या फिर एमटीएस सफाई वाला के लिए। तो पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को देने वाला हूँ। 400 टोटल वैकेंसी है, क्या आप लोगों का सिलेबस यहाँ पे रहने वाला। तो आप लोग देख सकते हैं ऑल ओवर इंडिया जो है आप लोग के लोकेशन वाइज यहाँ पे सीटों की जानकारी भी दी गई है। जी हाँ, ऑल ओवर इंडिया आप लोग को जो है लोकेशन वाइज आप लोग की सीटों की जानकारी दी गई है। डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में आप लोग की प्लेस की पूरी पूरी इन्फॉर्मेशन है। तो यदि आप लोगों ने ऑफलाइन अप्लाई किया होगा तो आप लोगों को पूरी जानकारी होगी, यदि नहीं है तो आप लोग रिक्रूटमेंट वाला वीडियो देखिए, ऑफलाइन अप्लाई वाला वीडियो देखिए, पूरी जानकारी आप लोग को मिल जाएगी ए टू जेड इन्फॉर्मेशन, किसने किसने अप्लाई किया था, क्या क्या इसके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए थी, और आप लोगों ने अप्लाई किया है तो आप लोग के एडमिट कार्ड यहाँ पे आ रहे हैं। अब मैं आप लोग को इन्फॉर्मेशन देता हूँ इसके सिलेबस की। जी हाँ, सिलेबस क्या रहने वाला है ASC centre south to ATC Bangalore का। तो इसमें आप लोगों ने चाहे अप्लाई किया हो सिविलियन मोटर ड्राइवर के लिए, क्लीनर के लिए, कुक के लिए, सिविलियन कैटरिंग इंस्ट्रक्टर के लिए, लेबर के लिए, एमटीएस के लिए। तो यहाँ पे जो आप लोग की वैकेंसी थी लेबर, एमटीएस, कुक, इसमें आप लोग की ओनली और ओनली यदि आप लोग टेंथ पास थे तो आप लोगों ने यहाँ पे अप्लाई किया था। जी हाँ, ओनली और ओनली यदि आप लोग टेंथ पास थे तो आप लोगों ने अप्लाई किया। आप लोग देख सकते हैं कुक के लिए भी टेंथ चाहिए था, क्लीनर के लिए भी आप लोग टेंथ पास थे तो अप्लाई कर सकते थे। इसके अलावा लेबर के लिए भी टेंथ पास थे तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते थे, आप लोग ने जरूर अप्लाई किया। सफाई वाला के लिए भी यदि आप लोग टेंथ पास थे तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते थे। तो आप लोग का सिलेबस, आप लोग का एडमिट कार्ड आया है या फिर आने वाला है, सिलेबस की जानकारी आप लोग ज़रूर ले लीजिए। रिटन एग्जाम की तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि रिटन एग्जाम अब आप लोग के होने वाले हैं। एडमिट कार्ड आ रहे हैं, मैंने ऊपर वीडियो बनाया, आप लोग वीडियो देख सकते हैं यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो।
Written exam syllabus and selection process, जी हाँ सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे आप लोग का रहने वाला है। रिटन एग्जाम सबसे पहले आप लोग का यहाँ पे रिटन एग्जाम होगा। रिटन एग्जाम के बाद आप लोग का skill test, physical test, practical test, ठीक है, जो भी आप लोग के मीन्स पोस्ट के लिए जो भी रिक्वायरमेंट होगी वो आप लोग की यहाँ पे ली जाएगी, चाहे स्किल टेस्ट हो, फिजिकल हो, प्रैक्टिकल टेस्ट हो, लेकिन ये जो है आप लोग का क्वालिफाइंग नेचर का होगा। रिटन एग्जाम के बेस पे ही आप लोग का यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। चलिए इसके बाद आप लोग को बता दूं रिटर्न और आप लोग का जो ट्रेड के बेस पे सिलेक्शन है, रिटन एग्जाम सिलेबस, जी हाँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोग का सिलेबस है। Part one, part two, part three, part four, यानी कि चार पार्ट आप लोग का होगा। पेपर एक ही होगा लेकिन इसमें चार पार्ट होंगे, जिसमें कि आप लोग के जनरल इंटेलिजेंसी रीजनिंग के 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के ही होने वाले हैं। इसके बाद आप लोग का सेकंड पार्ट जो होगा जनरल अवेयरनेस का होगा, इसमें 50 क्वेश्चन आप लोगों को 50 नंबर के मिलने वाले हैं। इसके बाद आप लोग का जो है थर्ड पार्ट होगा, इसमें जनरल इंग्लिश होगी, ये भी आप लोग का 50 क्वेश्चन 50 नंबर के। और पार्ट फोर आप लोग का न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड 25 क्वेश्चन 25 नंबर के, यानी कि एक पेपर होगा उसमें आप लोग के डेढ़ सौ क्वेश्चन यहाँ पे होने वाले हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा, यानी कि एक क्वेश्चन के चार आंसर होंगे, जिसमें से एक आंसर सही होगा, वो आप लोग को चूज़ करना होगा। दो घंटे का पेपर होने वाला है यहाँ पे, बिल्कुल क्लियर मैंने कर दिया है। लिंक मैं आप लोग को दे दूंगा, आप लोग डाउनलोड कीजिए, पीडीएफ रीड कीजिए, तैयारी कीजिए। जी हाँ, प्रिपरेशन आप लोग करते रहिए। नोट की जानकारी आप लोग का नोट कुछ दिए गए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। रिटन एग्जाम जो है आप लोग का हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होगा, किसी प्रकार की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो इंग्लिश का पेपर है, यानी कि जो इंग्लिश सब्जेक्ट है पचास नंबर का यहाँ पे आने वाला है, ये आप लोग का इंग्लिश में ही रहेगा, ये आप लोग का हिंदी में नहीं होगा। इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा। डेढ़ सौ क्वेश्चन है, डेढ़ सौ मार्क्स के, और दो घंटे का आप लोग को प्रॉपर टाइम मिल रहा है। निगेटिव मार्किंग, जी हाँ, यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी आप लोग को होने वाली, कितनी होगी क्या होगी आप लोग को पेपर में पता चलेगी, ठीक है। और क्वेश्चन जो है आप लोग का मैट्रिकुलेशन लेवल का होगा, टेंथ लेवल का पेपर होगा, किसी प्रकार की आप लोग को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। चलिए इसके बाद जनरल इंटेलिजेंसी एंड रीजनिंग की बात कर लेते हैं, जो कि आप लोग के पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के यहाँ पे आने वाले हैं। General intelligence and reasoning पच्चीस नंबर, पच्चीस क्वेश्चन पच्चीस नंबर के आएंगे, ठीक है। इसमें आप लोग की आएगी एनालॉजी, सिमिलरिटीज़ एंड डिफरेंस के क्वेश्चन आएंगे, स्पेस विजुअलाइजेशन के क्वेश्चन मिलेंगे आप लोग को, प्रॉब्लम सॉल्विंग एनालिसिस के क्वेश्चन मिलेंगे आप लोग को, जजमेंट के क्वेश्चन आप लोग को मिलने वाले हैं रीजनिंग में। इसके अलावा डिसीजन मेकिंग, विजुअल मेमोरी के क्वेश्चन आप लोग को मिलने वाले हैं, डिस्क्रिमिनेशन, ऑब्जर्वेशन के क्वेश्चन आप लोग को मिलेंगे। इसके अलावा रिलेशनशिप कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन आप लोग को मिलेंगे। बिल्कुल रियल सिलेबस आप लोग को प्रोवाइड करा रहा हूँ, इससे अलग आप लोग को नहीं मिलने वाला है, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखेंगे। फिगर क्लासिफिकेशन के क्वेश्चन आप लोग को मिलने वाले हैं, अर्थमेटिकल नंबर सीरीज के क्वेश्चन मिलने वाले हैं, और इसके अलावा नॉन वर्बल सीरीज के भी क्वेश्चन आप लोग को मिलेंगे। टेस्ट में आप लोग को जो इंक्लूड क्वेश्चन होंगे, design to test of candidate ability to deal with abstract ideas वगैरह आप लोग को डील करने की जानकारी, आइडियाज, सिम्बॉल्स, रिलेशनशिप और अर्थमेटिक कंप्यूटेशन, ठीक है, इस प्रकार के आप लोग क्वेश्चन मिलने वाले हैं, ध्यान रखिएगा।
रीजनिंग की पूरी जानकारी मैंने आप लोग को दे दी। इसके अलावा जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस के आप लोग के पचास क्वेश्चन यहाँ पे मिलने वाले हैं। इसमें आप लोग के करंट इवेंट, जी हाँ करंट इवेंट के क्वेश्चन मिलने वाले हैं, इनके करंट के क्वेश्चन मिलेंगे। इसमें चाहे आप लोग के इंडिया के क्वेश्चन हो या फिर इंडिया की जो भी पड़ोसी कंट्रीज़ हैं उनके क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिल सकते हैं करंट के, ठीक है। इसके अलावा आप लोग को sports, history, culture, geography, economic science के क्वेश्चन आप लोग को यहाँ पे मिलेंगे। जनरल पॉलिटी के क्वेश्चन आप लोग को मिलेंगे, जिसमें कि Indian constitution and scientific research के क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी आप लोग को क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा आप लोग की इंग्लिश लैंग्वेज है, इंग्लिश लैंग्वेज में आप लोग की वोकेबुलरी आएगी, ग्रामर आएगी, सेंटेंस स्ट्रक्चर आएगी, सिनोनिम एंटोनिम्स आएंगे और इसके correct uses and his writing ability would be tested, ठीक है। ये सब कुछ आप लोग का इंग्लिश में आने वाला। इंग्लिश का आप लोग का बहुत बड़ा इस नहीं है, ठीक है, इंग्लिश आप लोग देख लेंगे। इंग्लिश के पचास क्वेश्चन आप लोग के आने वाले हैं। न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के क्वेश्चन आप लोग को मिलेंगे, यानी कि मैथ के क्वेश्चन आप लोग को यहाँ पे मिलेंगे। इसके अंतर्गत आप लोग को आने वाला है number system, computation of whole number, decimal and fraction, relationship between numbers और fundamental arithmetic operation, percentage, race ratio and proportion, average, interest, profit and loss और डिस्काउंट के क्वेश्चन आप लोग को देखेंगे मिलेंगे। इसके अलावा टेबल एंड ग्राफ के question, mensuration, time and distance के क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिलेंगे। रिलेशंस एंड टाइम और टाइम एंड वर्क एक्सेट्रा, ये सभी क्वेश्चंस आप लोग को जो है मैथ में आप लोग को देखने के मिलेंगे। पेपर आप लोग का जो है यहाँ पे मैट्रिकुलेशन स्टैंडर्ड, जी यहाँ पे क्वेश्चन will be matriculation, यानी कि टेंथ लेवल का आप लोग का पेपर होगा। किसी भी प्रकार की आप लोग को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। पूरी पूरी जानकारी मैंने आप लोगों को सिलेबस की दे दी है। जी हाँ, ये पीडीएफ मैंने आप लोगों के लिए ही बनाया ताकि किसी प्रकार की आप लोग को दिक्कत ना हो। इसका लिंक मैंने आप लोगों को दे दिया, आप लोग लिंक पे क्लिक करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ, पेपर कोई ऐसा मेरी तरफ से बनाया ही नहीं गया। स्पेशली आप लोग देख सकते हैं इनका जो सिलेबस है बिल्कुल सेम टू सेम यही पेपर आप लोग का है, ठीक है, कुछ अलग आप लोग के लिए नहीं है। डेढ़ सौ क्वेश्चन डेढ़ सौ नंबर के दो घंटे का टाइम मिलने वाला है। तो पूरी जानकारी मैंने आप लोग को अपने इस वीडियो में दे दी है। किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम आ रही है सिलेबस से रिलेटेड या फिर और भी कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है ASC centre south to ATC के बारे में, तो आप लोग वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आप लोग को पूरी जानकारी दूंगा। बट अभी मैं आप लोगों से विदा लेना चाहूँगा। जांच पहले कहूँगा, यदि चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोग के लिए। Bye, thank you, see next time.